Hi friends, I am Jyoti. So friends, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं class 10th of Maharashtra state board chapter number 7 science part 1 का चैप्टर नंबर 7 lenses. So lenses के मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाली हूँ जो मेरे, जो मेरे ओर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एंड आप अपनी ओर से भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बना के उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। एंड ये जो क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाली हूँ ये exam के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे कि आपके प्रीलिम्स में आपको पूछे जा सकते हैं या फिर आपके board एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस की आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करके रखनी है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पर कुछ डेफिनेशंस के थ्रू। तो यहाँ पर डेफिनेशन है कॉन्वेक्स और डबल कॉन्वेक्स लेंस की एंड यहाँ पर कॉन्केव और डबल कॉन्केव लेंस की। तो यहाँ पर the lens यहाँ से स्टार्ट होती है और यहाँ पे एंड होती है और यहाँ पे भी इसी तरह से है। The lens with both both surfaces spherical on the inside is called a concave और डबल कॉन्केव लेंस, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों डेफिनेशंस आपको अच्छे से याद करके रखनी है। अब यहाँ पर पेज नंबर 82 पर आपको कुछ 3 रूल्स दिख जाएँगे, ठीक है। ऐसे ही कुछ 3 रूल्स आप लोगों को class 9th में भी थे, ठीक है, जो, अ, कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर के, मिरर में थे, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे कॉन्केव और कॉन्वेक्स लेंस है एंड पिछली बार यानी class 9th में प्रीवियस स्टैंडर्ड में हमने पढ़ा था कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर images formed by convex lenses है। सो ये तीनों रूल जो आपको अच्छे से याद करने हैं, ठीक है। एंड पेज नंबर 84 पर आपको कार्टेशियन साइन कन्वेंशन दिखेगा, ये भी class 9th में गिवन था, ठीक है। सो ये भी एक बार आप लोगों को बस रिवाइज कर लेना है। इसमें अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप class 9th के टेक्स्ट बुक उठाकर आप लोग उसमें से देख सकते हो एंड उसमें पूरा एक्सप्लेनेशन गिवन है, ठीक है। So, so you can understand by that book, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक लेंस का फॉर्मूला है, यहाँ पे लिखा हुआ है one upon V minus one upon one upon U that is equal to one upon F, okay. F is called the lens formula, यानी एफ फोकल लेंथ है, वी हमारा डिस्टेंस ऑफ द इमेज है एंड you जो है वो है डिस्टेंस ऑफ द, uh, देखो relation between distance of the object. यहाँ पर eye structure, construction of human eye, this is very important. इसमें आपको explain the construction of human eye and, uh, construct the diagram of human eye, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है, एंड ये डायग्राम आपको ड्रॉ करना पड़ेगा। एंड अभी आपको दिख रहा है मायोपिया एंड हाइपरमेट्रोपिया, ये दोनों ही क्वेश्चंस आपको शॉर्ट नोट या फिर, अ, पैराग्राफ में से जो क्वेश्चंस बना के पूछे जा सकते हैं फॉर 2 मार्क्स 1 मार्क्स, इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। तो ये दोनों ही पैराग्राफ आपको अच्छे तरीके से पढ़ के रखना है।
ठीक है? एंड मैं आपको एक बात क्लियर कर देती हूँ कि ये जो नियर साइटनेस एंड ये जो मायोपिया आपको दिख रहा है, ये दोनों एक ही है। चाहे तो आप इसको नियर साइटनेस कह सकते हो या फिर मायोपिया कह सकते हो। एंड यहाँ पे यहाँ पे भी इसी तरह से फार साइटनेस और हाइपरमेट्रोपिया इन दोनों को आप कोई भी एक नाम से कह सकते हो। सो, अब पेज नंबर 91 पर ये है परसिस्टेंस ऑफ विजन। यहाँ पे इसकी डेफिनेशन पूछी जा सकती है बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज बहुत कम बार ही ये आ, पूछा जाता है ठीक है। लेकिन फिर भी आप लोग याद करके रखो बाई चांस अगर आ जाए तो योर लक ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे एक्सरसाइज पर जो कि इनमें से भी कुछ क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। सो, यहाँ पर पेज नंबर 92 पर आप लोग देख सकते हो distinguish between question number six है एंड ये फार साइटनेस और near sightedness and concave lens और कॉन्वेक्स लेंस इन दोनों के बीच में आपको क्या करना है डिफरेंस बताना है। सो, आप वो पैराग्राफ में से भी आप ढूंढ कर लिख सकते हो या फिर ये दोनों क्वेश्चंस मतलब ये एक क्वेश्चन भी आपको पूछा जाता जा सकता है ठीक है। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है दोनों ही आप लोग करके रखिए। एंड यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट जो आप लोग देख पा रहे हो solve the following questions examples तो यहाँ पे इसमें फर्स्ट इंपॉर्टेंट है एंड फोर्थ इंपॉर्टेंट है ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चंस आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है इनकी, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चंस मैंने बताए ये सभी इंपॉर्टेंट थे एंड अगर आपको अपने हिसाब से कोई भी इंपॉर्टेंट लगता है तो वो भी आप लोग एडअप कर सकते हो एंड देन उसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर या ये हमारा सेवेंथ लेसन जो था लेंसेज इसका चैप्टर का इस चैप्टर का हमने आईएमपी क्वेश्चंस देखे।